Good morning friends, welcome to our channel Mr and Mrs Purohit. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। आज है 18 जनवरी और आज है मेरी सासू का बरसी। एक साल पहले मतलब तिथि के हिसाब से आज ही के दिन वो हमें छोड़ के चली गई थी सुबह सुबह। और ये जो टाइम मैं अभी ब्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ इसी टाइम पे ही उनको मतलब वो घर में थी, अभी बहुत भीड़ था, मतलब वो टाइम याद आ जा रहा है। सुबह सुबह आज जब मैं उठी मुझे भी वो मतलब उठने के टाइम पे जो सब घटना हुआ था वो सब चीज़ सब याद आ जा रहा था, इतना बजे क्या हुआ क्या नहीं। और ये देखिए आज उनका बरसी है, एक साल हो गया है मतलब कंप्लीट। घर पूजा रूम में पूजा हो चुका है, आज मंगलवार भी है, पूजा हो चुका है और अभी ब्राह्मण आएंगे और बाहर भी पूजा होगा। जैसे मैं कल दिखाई थी आपको बाहर क्या क्या होगा क्या नहीं, अगर होगा तो दिखाऊंगी। ये रूम में पूजा होगा, ये वाले रूम में पूजा होगा और बाहर भोज का कम लोगों के लिए जो वो रेडी हो रहा है सब कुछ। और चलिए दिखाते हूँ कुछ फोटोज मम्मी जी का। और ये मैं घर के अंदर मंदिर के पास थी, पूजा थोड़ा सा पूजा ख़त्म करके मैं अभी बाहर जाऊंगी क्योंकि आज था मंगलवार, मंगला माँ का जो पूजा करते हैं वो मैं की, थोड़ा सा अपना बुक जैसे पढ़ती हूँ उनका स्तुति वो वाला कंप्लीट की। और चलिए दर्शन कर लेते हैं आज मम्मी पापा सब लोगों का। तो रोज़ भी तो दर्शन करते हैं हम लोग, क्योंकि यहाँ पे लगा है फ़ोटो कि यहाँ से हम लोग दर्शन कर पाएँ। ये पापा मम्मी मतलब सासू ससुर जी। और ये देखिए साइड में जो दूसरे कपल दिख रहे हैं ये मेरे मतलब ससुर के माता पिता दादा दादी उनका फ़ोटो। और एक जो छोटे बच्चे का फ़ोटो है वो मेरे मतलब हस्बैंड के भाई का फ़ोटो है, जिनका मतलब बहुत ही छोटे उम्र में ही उनका डेथ हो गया था, तो वो मेरे जेठ जी लगेंगे उनका फ़ोटो। और यहाँ पे मैं जो पूजा कर रही थी उस टाइम का है ये। और चलिए मिस्टर पुरोहित ये फ़ोन पकड़े थे, एक्चुअली ये वो शूट अपने फ़ोन में किए थे। मैं उनको बोली थी कि बाहर का थोड़ा सा शूट करना, क्या क्या चल रहा है क्या क्या नहीं। और ये सुबह सुबह का ही है। तो ये बाहर में देखिए बाहर गोबर वोबर जो देते हैं जो किया जाता है वो हमारे यहाँ वो सब ये कर चुके हैं। मैं साइड में झोटी भी डाल चुकी हूँ तुलसी माता के नीचे, जी हाँ यहाँ पे। और देखिए ठंडा ठंडा लग रहा है। और ये शेखर कहीं पे गया था शायद कोई शॉप में। और यहाँ पे जो कुक है वो आ चुके हैं अपना काम करने के लिए, वो अपना काम कर रहे हैं। चलिए वो अंदर जा रहे हैं, दिखाते हैं आपको। कुछ कुक आ चुके हैं, सब कोई अपना अपना काम कर रहे हैं, मतलब स्टार्टिंग हो चुका है। यहाँ पे सब मैट गिरेगा, वो टेंट वाला नहीं लाया था। तो देखिए यहाँ पे छोटे से एरिया में सामने हम लोगों ने किया। यहाँ पे वो लोग अपना दरी वरी डाल के अपना काम स्टार्ट कर चुके हैं। कुकिंग के लिए जो जो प्रिपरेशन करना है उससे पहले वो सब स्टार्ट हो चुका है।
और अंदर पूजा का तैयारी सब चल रहा है। तो जहाँ पे पूजा हो रहा है, मम्मी का मैं दिखाती हूँ आपको थोड़ा सा। यहाँ पे पूजा हुआ था, यहाँ पे पिंडदान होता है हम लोगों का 12 मतलब बरसी में, और उसको फिर सबको ये दर्शन करते हैं आके और सब आशीर्वाद लेते हैं अपने पूर्वज जो हैं सबका। और उसके बाद 12 ब्राह्मणों को भोजन किया जाता है, 12 या उससे ज़्यादा। तो वो उसका तैयारी चल रहा है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे नीचे बैठ के उन 12 जनों को अभी मतलब देंगे प्रसाद, प्रसाद टाइप का ही देते हैं हम लोग का। बहुत लोगों के यहाँ पे चावल खाते हैं, लेकिन हम लोग के यहाँ पे ऐसे पीठा मोंडा, फ्रूट्स, मिठाई ये सब दिया जाता है। पहले तो जो ब्राह्मण रहते हैं उनका पैर धोते हैं, पैर धोने के बाद सबको ला के उनका पैर पोंछ भी देते हैं और उसके बाद उनको ला के ऐसे बिठाते हैं एक एक करके सब कोई को, 12 जन को एक साथ बिठाया जाता है। उसके बाद सबका आरती किया जाता है, चंदन तिलक किया जाता है और पूजा के बाद सबको एक साथ भोजन ग्रहण करने के लिए बोलते हैं। वो वाला ख़त्म होने के बाद जो हम जितने लोगों को बुलाए थे, जितने भी रिलेटिव्स पास में से बहुत कम जन को बुलाए थे, तो इसलिए अच्छा भी नहीं लग रहा था हमें, क्या करें, सिचुएशन ही ऐसा था। तो वही अभी खाना स्टार्ट हो चुका है, करीब ये 1:30 बज चुका है और मैं यहाँ पे हूँ, आपको दिख रहा है स्वाति, मैं सबको हम इधर थोड़ा सा पैकिंग कर रहे थे क्योंकि मेरे ननन लोग बहुत जन नहीं आए थे, किसी का तबीयत ठीक नहीं था, कोई लोग आ नहीं पाए थे, तो उनको थोड़ा सा पार्सल जैसे करके दे रहे थे। और बाकी सब लोग का खाना स्टार्ट हो गया, सब लोग आ चुके हैं और ये मिस्टर पुरोहित शूट कर रहे थे, तो वही मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दे रही हूँ, आप लोग भी देखिए। और शूट नहीं हो पाया, इतना ही मैं शूट की, बस आप लोग देख लीजिए। और ये कुछ दिनों बाद का वीडियो है जिस दिन मिस्टर पुरोहित और मैं कहीं पे निकल रहे हैं और वो मेरे पीछे पीछे आ रहे थे, मैं आगे आगे जा रही थी, तो मैं शूट कर रही थी। तो चलिए मैं नीचे चल के आपसे बात करती हूँ। Hello friends, welcome again to our channel Mr and Mrs Purohit. आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। हाय बोलो।
हाय।
और एक मिनट, तो फ्रेंड्स मैं निकली हूँ कुछ काम से और ये मिस्टर पुरोहित भी हो चुके हैं रेडी, मास्क वास्क पहन के। मैं भी अपना मास्क पकड़ी हूँ। आज एक्चुअली हमारे घर के पास माटी पोका बोलते हैं, मेरी ननंद लगेगी उनका है, और एक है मेरे मतलब देवर लगेंगे उनका, दोनों का है। तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे करीब 1 बजे। तो उससे पहले मैं थोड़ा सा काम है ख़त्म करके आ जाती हूँ। और हाँ, उस दिन मम्मी का जो बरसी था उसके बाद और मैं कुछ शूट कर नहीं पाई और कुछ आपको दिखा नहीं पाई, तो देखते ही देखते मम्मी का बरसी ख़त्म हो गया। बहुत अच्छे से हुआ। बहुत मेरे फ्रेंड्स, बहुत सारे रिलेटिव, सबको बुलाना था लेकिन हम लोग नहीं बुलाए।
पता है आपको हम लोग क्यों नहीं बुलाए? क्योंकि अभी का जो सिचुएशन है उसके हिसाब से मिस्टर पुरोहित जो मतलब परमिशन लिए थे वो 50 लोगों का था। तो जो वहाँ पे बोले, स्ट्रिक्टली बोले थे कि आप प्लीज़ 50 लोगों से ज़्यादा मत कीजिएगा, और उसी के हिसाब से हम लोगों ने बहुत लोगों को काट दिया। बहुत लोग का शायद उनका मतलब उनको अच्छा भी नहीं लग रहा होगा कि हम लोग नहीं बुलाए, शायद गुस्सा भी होंगे। पर आज का सिचुएशन मुझे नहीं लग रहा है कि कोई गुस्सा होंगे। बहुत लोग, बहुत जन बोले कि हाँ शायद कोई गुस्सा हो सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से आजकल सब समझदार हैं। तो ये जो चीज़ हुआ, हम लोग नहीं बुलाए, इसमें जो सिचुएशन है उसको देख के किया गया है। ऐसा तो नहीं चाहते कि हम लोग किसी को छोड़ें कोई भी चीज़ के लिए, क्योंकि ये एक फैमिली का, सब कोई फैमिली के ही पार्ट है। तो फ्रेंड्स लोग को छोड़ना, इन लोगों को छोड़ना, वो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा। हमारा भी बहुत मन दुख हुआ, लेकिन क्या करें, किसको बोलें किसको नहीं, इसके हिसाब से बहुत कंफ्यूज होके जितना लिमिट हो सके उतने में किया हमने। आपने देखा बहुत कम लोगों को बुलाए थे। मतलब जो कार्य था वो अच्छे से हो जाए, वो मेन मोटिव था। <coughs> और आज ये साड़ी हमें गिफ्ट मिला था, दीदी मुझे और स्वाति को, एक मेरी एक जेठानी लगेंगी, वो मतलब उन लोगों ने दिया था। और ये वाला जो मैं मंगलसूत्र पहनी हूँ ये है मम्मी का। मम्मी करीब बहुत दिन पहले मम्मी खरीदी थी तो वो पहनती थी। ये वो 2 ग्राम गोल्ड वाला है, देखिए उसका शाइन मतलब हो गया है करीब कितना साल बोलूँ, चित्र व्रत कभी इतना 5 की छोरे ना
2014।
14 इतना, हाँ 2014 में हुआ था, तो करीब 7 साल हो गया है। देखिए मतलब इसका कुछ शाइन भी कम नहीं हुआ और कुछ भी नहीं। मैं पास से दिखा देती हूँ, बहुत अच्छा बहुत अच्छा। और ये वाला लिए हैं कहाँ से बोलूँ, फैशन पार्क से, जो हमारे घर के पास जो दुकान है वहाँ से लिए थे बहुत साल पहले। वारंटी में था ये वाला 2 ग्राम गोल्ड वाला उस टाइम पे, क्या आजकल भी बहुत चल रहा है ये वाला। गोल्ड से अच्छा ये है मैं बोलूँगी, और गोल्ड लुक से कोई कम नहीं दिखता है, बहुत अच्छा लगता है, मुझे पसंद है पर्सनली इस टाइप का। आपको तो पता है मैं ज्वेलरी का कितनी शौकीन हूँ, मुझे कितना अच्छा लगता है, तो उसी के हिसाब से ये वाला ज्वेलरी भी मुझे बहुत पसंद है। तो मिस्टर पुरोहित यहाँ पे डिस्टर्ब कर रहे हैं अपना फोन को ऑन करके, कॉपीराइट आएगा ना तो गुस्सा उनके ऊपर जाएगा, नहीं आएगा कॉपीराइट। और ये वही मैं रेडी होके बैठी थी, तो जो काम है मैं ख़त्म करके आ जाती हूँ, उसके बाद मैं वहाँ पे फिर जाऊँगी। अगर होगा वहाँ का शूट दिखाऊंगी, मतलब शायद ना दिखा पाऊँ क्योंकि मैं थोड़ा देरी से जाऊँगी, मुझे कुछ काम है। और आज का सिचुएशन आप लोग सब अच्छे से रहिए, और कोई भी शादी या कहीं पे भी हम लोग जा रहे, जाना तो पड़ेगा, ऐसा नहीं है कि कोई कहीं पे नहीं जा सकते। तो जहाँ पे जाना है वहाँ पे जाओ, जहाँ पे नहीं जाने से भी चलेगा वहाँ पे मत जाइए, और आप लोग अच्छे से रहिए। अभी का वही एक चीज़ मैं बताऊंगी कि देखिए, थोड़ा सा वेट कर लेंगे ना तो सब चीज़ ठीक हो जाएगा। इतना फ्री हो गया था हम लोग ना, इतना फ्री हो गए थे घूमने फिरने में, तो हमें वो पता ही नहीं चला कि सिचुएशन इस टाइप का भी आएगा, तो उसी के हिसाब से। तो बस आज का ब्लॉग यहीं पे रखती हूँ। उस दिन का ब्लॉग को कंप्लीट करना था बोल के आज का ब्लॉग मैं कंप्लीट की। तो चलिए आप लोग लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और इतना ही, नेक्स्ट ब्लॉग में कुछ और चीज़ लाऊंगी आपके लिए। थोड़ा सा लेट में आ रहा है ब्लॉग, रेगुलरली मैं नहीं कर पाई, मतलब नहीं कर पा रही हूँ, उसके लिए सॉरी। जितना हो पाएगा मैं दिखाऊंगी। चलो अभी के लिए
बाय।
बाय।